ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक सात का Vargmul क्या होगा? देखिए Vargmul का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है अंडरूट। कौन सा विधि काम में लेंगे अपना? भाग विधि यानी डिवीजन मेथड काम में लेने वाले। इस मेथड में करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है। हमें राइट हैंड से लेफ्ट हैंड साइड को ओर बढ़ना होता है। कहाँ पर? पॉइंट के इस तरफ, ठीक है। और उस तरफ बढ़ेंगे दूसरी तरफ तो आपका लेफ्ट टू राइट बढ़ेंगे, ठीक है। या ऐसे समझ लो, मतलब लेफ्ट आपका इस साइड होता है तो ये तो ये, या ऐसे ये देखिए आपका ऐसा नहीं बैठेगा, ऐसे बैठेगा, सही है कि हमें पॉइंट के इस तरफ बढ़ना होता है राइट टू लेफ्ट, और दूसरी तरफ जाएंगे तो उल्टा हो जाएगा, लेफ्ट टू राइट। तो यहाँ पर पॉइंट के इस तरफ तो क्या जाना होता है, राइट टू लेफ्ट, इस तरफ तो आपका ये ऐसे काउंट करेंगे दो डिजिट और फिर आगे आपके दो डिजिट आएंगे। तो यहाँ पे आगे कोई डिजिट नहीं है तो हम जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। पॉइंट के बाद ऐसे जीरो जीरो कितने भी लिखे जा सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं, आसान है। अब यहाँ कितना बन गया, जीरो पॉइंट एक। जीरो पॉइंट एक मतलब एक, एक के लिए क्या लेते हैं हम, एक गुणा एक लेते हैं। पहले हमें इस पॉइंट को हटाना पड़ेगा, इस पॉइंट को हटाते हैं तो ये पॉइंट आपका यहाँ ऊपर आ जाएगा। एक लिया तो एक गुणा एक, एक यहाँ लिख दिया। फिर हमने इसको तो जोड़ना होता है, इसको घटाना होता है। घटाने पे कितना आ गया आपका, एक में से एक गया, जीरो आ गया। ऊपर से जो दो अंक अंडरलाइन कर रखे हैं इसको यहाँ नीचे ले आएंगे और इसके आगे ये आप कैसे कितने ही जीरो जीरो लिखे जा सकते हैं। ओके, कितना बन गया, सत्तर। अब इसके साथ जैसे हम तीन लेते हैं, तीन का गुणा करते हैं, कितना आ रहा है, नौ छः, किसको लिया हमने, तीन को, तो यहाँ लिख देंगे। फिर इसको घटाना है, जोड़ना है, ऐसी प्रक्रिया आपके आगे चलते रहेगी। घटाते ही कितना आ रहा है आपका, एक, ऊपर से दो जीरो हम यहाँ ले आएंगे। इसको जोड़ा तो ये आ गया। अब इसके साथ एक लेते हैं, एक का गुणा करते हैं तो भी इससे बड़ा आ रहा है, तो ऐसी स्थिति में फिर जीरो लेते हैं। कितना गया जीरो, किसको लिया जीरो को, फिर घटाना है, जोड़ना है। घटाने पे कितना गया हंड्रेड, ऊपर से हमने दो जीरो यहाँ नीचे ले आएंगे। अब इसके साथ कौन सी संख्या लें, उसका गुणा करें कि इससे बढ़ाना है, ऐसी प्रक्रिया आपके आगे चलती रहती है। यह जो है ये आपका answer है कितना, जीरो पॉइंट वन थ्री जीरो। अब आपके मन में question आ सकता है कि ऐसे कैसे हो गया कि यहाँ पे हमने किसका निकाला है, जीरो पॉइंट जीरो एक सात का Vargmul निकालना था, ऐसे कैसे आ रहा है। तो वो मैं आपको कैलकुलेटर में करके दिखा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि पिछली बार बच्चों ने यही कमेंट किया था। देखिए अंडरूट और किसका ले रहे हैं, जीरो पॉइंट एक सात का ले रहे हैं, कितना आ रहा है, एक सात दबा नहीं, जीरो पॉइंट जीरो एक सात का ले रहे हैं, कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट एक तीन जीरो आ रहा है, ठीक है। ओके, इसका मतलब हमारा कैलकुलेशन सही है।